तो आज से हम एक्सरसाइस 9b के कोश्चन नंबर 10 से आपको बताएंगे ओके बेटा देखिए क्या लिखा है लिखा है in the following figure OA is equal to OC and AB is equal to BC prove that angle AOB is equal to 90 degree AOD is congruent to COD and AD is equal to CD क्लियर है बेटा अच्छे से चलिए आसान कोश्चन इस बात को समझेंगे solution ठीक है यहीं भी कर रहा हूं समझो first of all पेटा इस कोश्चन में दिया क्या क्या है पहले हम इसको लिखेंगे given में आसान कोश्चन है ठीक है देखो पहले चीज़ दिया है कि OA और OC पराबर है कॉमा में उसकी बात क्या दिया है कि AB और BC पराबर है यह दो चीज़ पेढ़नी आपको दी है proof क्या क्या करना है to prove में क्या लिखेंगे देखो जड़ा to prove में पहली चीज़ लिखेंगे कि एंगल AOB इसका मान 90 डिग्री प्रूफ करना है दूसरी चीज़ लिखेंगे कि ट्राइंगल AOD इस कांगरेंट डू हो जाएगा ट्राइंगल COD थर्ड चीज़ लिखेंगे कि AD is equal to CD हो जाएगा क्लियर है अच्छे से प्रूफ में देखो बिटा फर्स्ट अफॉल आप लोगे AOB ट्राइंगल और BOC ट्राइंगल ठीक है आप क्या लिखोगे कि इन ट्राइंगल AOB and ट्राइंगल BOC आप नहीं दुनों ट्राइंगल को लिया बिटा अच्छे से क्लियर है देखो समझना AB आपका BC के बराबर है यह चीज़े गिवन है बिटा AB BC के बराबर होगा OA OC के बराबर हो जाएगा क्लियर है और यह जो OB साइड है यह दोनों ट्राइंगल में कॉमन है तो OB is equal to OB हो जाएगा इसका रिजन क्या रहेगा इसका रिजन लिख दोगे कि यह कॉमन साइड है कॉमन लिख दो बस और इन दोनों का रिजन क्या रहेगा यह तो कोशन में given है तो इसको आप given लिख दो क्लियर है आच्छे से तो यहाँ पर यह करता हूँ तो आप लिखो कि therefore triangle AOB is congruent to triangle COB लिखो बाद सेम है ठीक तो इस पर मत पकड़ना मुझको चाहो तो यहाँ तो इसको काट को बीओ सी लिख लिखो बीओ सी लिखो बाद सेम है क्लियर है तमाजी में आया अब समझ ला एक बाद दोनों इन दोनों का सम कितना होगा एक सोस्टी डिग्री होगा ना क्योंकि एसी आपके एक स्ट्रेट लाइन है और इस ट्रेट लाइन पर जतने भी एंगल आते हैं यहाँ पे तो ही आ रहे हैं अंगल एंगल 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 बी उसी उनका सम एक सोस्टी डिग्री होता है लिनियर प्रेट की प्रॉपर्टी के हिसाब से तो आपका एंगल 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 एं अगर बी योशी 90 डिग्री दिखाना होता तो हम योवी की जगा पे बी योशी रख देते इस इक्वाल टू एक्स वस्टी डिग्री क्लियर है अच्छे से अब देखो पहला बाट प्रूव हो गया न सेकेंड पार्ट क्या प्रूफ करना है कि एंगल AOD को एंगल CO बाफ करीगा ट्राइंगल AOD को और ट्राइंगल COD को कॉंगरेंट दिखाना है तो दिखा लोगे बेटा दिखो ये आपका 90 डिग्री प्रूफ हो चुका है और ये भी 90 डिग्री प्रूफ हो चुका है अच्छे ये 90 डिग्री है तो इसके अपोजिट वाला कितना हो जाएगा यह वाला एंगल यह वी तो 90 डिवी होगा वाटिकली अपोजिट अगल का नाम चुना है ना और अगर हो जाएगा वर्टिकली अपोजिट अंगल के थुप ठीक है ना समझ गया कि नहीं आच्छा चलिए दिखाते हैं स्केंड पार्ट से कर प्रूफ आंगल ए ओ दी इस इवकल टो अंगल D O C इस इकल टू 90 डिघ्री ऑक और से इस इपलडु को जाए गा यह आपको दोनों का कॉमन हैं यह शुकल अपको और ऑस उकल तो सी इवन था आपका और यह आपने पता लगाया है पता क्या लगाया है जब इसको 90 प्रूफ करें तो जाइड सी बात है वर्टिकल यह पोजिट आंगल के इस आप से यह दूनों भी 90-90 डिग्री हो जाएंगे क्या म्यद्यूट कोषय का लगाइंगल ए इउड्स कॉंट्ट्रो डिणिंगट है और अच्छा अच्छर्ण वे मनेंगर नहीं लिखाता ह है तीनों साइड साहिट गयो अच्छा एओडी और सीओड अगर पॉंग्रेंट हो गए तो आप एडी इस उकल टूटी तो पही सकते हो ना सीपी सीटीची की थूँ तो आप यहां पे लिग दो कि एडी इस उकल टूटीची हो जाएगा रिजन के लिग हो गए सीपी सीटीची क्लियर है आच्छे से ओके चलिए इसके बाद रुपने इस कोशन करेंगे समझेंगे तोड़ा सा कोशन नम्बर ने ले लेए देखो क्या कह रहा है लिखा है दा फॉल्विंग फिगर शोस अ ट्राइंगल अबी सी इन विच अबी इस उपल टूट टूट प्रूट अब्रुट अब्र टूट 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 दूट टूट टूट आउन बी इस बाद तोट बाद बड़े बड़ा कोश्न भले लेग रहा हूं लेकिन है आसान कोशन देखो कैसे करेंगे फिर्स्ट अबल आप नहीं लेंगे कि किए गीवेण है ठीक है? चलिए क्या की मैं ने जरा बताईए A, B और B, C बराबर दिया हुआ है A, B और B, C बराबर दिया हुआ है ठीक है? और क्या दिया है B, M is equal to C, N, P दिया है First part ये दिया है Second part क्या दिया है B, M is equal to C, N इसके बाद to prove क्या करना है First part क्या प्रूफ करना है? कि A, M is equal to A, N होगा Second part क्या प्रूफ करना है? कि triangle A, M, C is congruent to triangle A, N, B होगा Third part क्या प्रूफ करना है? कि B, N is equal to C, N होगा और fourth part क्या प्रूफ करना है बेटा कि triangle B, M, C is congruent हो जाएगा triangle C, N, B के Okay अब इसके बाद में प्रूफ देखो प्रूफ बहुत आसान है इसका अब देखो A, B is equal to B, C दिया हुआ है A, B और B, C माफ करिएगा A, B और A, C होगा और B, C मैंने कहा से लिखती है A, B और A, C होगा A, B, A, C के बराबर है B, M, C, N के बराबर है इन दोनों को लिखो और आपस में माइनस कर दो यानि A, B मेंसे B, M माइनस करो और A, C मेंसे C, N को माइनस करो ठीक है A, B मेंसे आप B, M को माइनस करो और A, C मेंसे आप C, N को माइनस करो A, B मेंसे अगर आप B, M को माइनस करते हो A, B मेंसे अगर आप B, M को माइनस करते हो तो आपको A, M बचेगा AC मेंसे अगर आप CN को माइनस करते हो हटाते हो तो आपको AN बचेगा अच्छा माइनस किया किस प्रेस्वल के थुरू है ये क्लियर है कि नहीं ये चीजे वैसे कई बार मैं बता चुका हूँ देखो, AB AC के बराबर था अगर हम AB और AC मेंसे कोई AC इंटिटी आपस में माइनस कर दें जो दोनों आपस में एकवल हो तो जो उसका resultant आएगा वो भी एकवल होगा मिसाल के तोर पे हमने BM और CN को अलग-अलग इंटिटी तो दिख रही है कि हमने BM एक मेंसे BM को माइनस किया और एक मेंसे CN को माइनस किया AB मेंसे BM को माइनस किया है AC मेंसे CN को माइनस किया है लेकिन इसका सच तो जानो सच क्या है कि BM और CN आबस में बराबर है इस वज़े से हम इस चीज़ को ऐसे लिख सकते हैं ठीक है तो बैटा देखो यहाँ पर पहला पार तो प्रूव होगे आपका आसानी के साथ ठीक है ना आप देखो सेटन चीज़ क्या है AMC AMC ट्राइंगल और कौन सा AMB ट्राइंगल तो बैटा इस ट्राइंगल को कॉंगरेंट करने से पहले आप इसको अलग-अलग बना लो तो आपके लिए कोशन और असान हो जाएगा ठीक है चलिसदिए मैं बना देता हूँ जाइड में थीक है दो अ.. AMC ट्राइंगल आपन यहाँ बनाया है और सै निचे बना देता हूँ BMC ट्राइंगल माफ करेगा AMB ट्राइंगल ही न Tada कब ऑफ ए हो गया यह N हो गया यह B A M आपका, A N के बराबर हो गया, अभी आप यहां में देखो, प्रूफ करके आए हो, और एंगल A, एंगल A के बराबर हो जाएगा, क्योंकि दोनों में common है, तो कौन सा criteria लगेगा, बताना ज़रा बिटा, कौन सा लगेगा, बताओ, साइड एंगल साइड से congruent हो जाएगा न, यहां पर आप लिखोगे, in triangle A M C, and triangle A N B, A M is equal to A N, इसका reason लिखोगे P A, P A का मतलब, proved above, यहां पर आप देखो, prove करके आ रहे हो, clear है, second क्या लिखोगे, कि A C is equal to A B, A C is equal to A B, ठीक है, और angle M A C is equal to angle B A N, ठीक है, यह equal क्यों है, क्योंकि दुनों आपस में बेटा, भले इसकी naming अलग हो थोड़ा सा, लेकिन आपस में यह common है, एक ही triangle, एक ही angle की बात हो रहे है, तो अब लिखोगे, triangle A M C is congruent to triangle A N B, clear है, next चीज़ क्या है, कि B N is equal to C M, तो यह तो आप ऐसे ही कह सकते हो, C P C T C के दूप, एक बात दुनों triangle congruent होगे, इसके बचे हुए side, बचे हुए angle आपस में बराबर हो जाएगे, ठीक है, तो इसके बचे हुए side में M C और B N आ रहा है, ठीक है, तो आप लिए सकते हो, कि B N is equal to C M, या M C लिखतो, reason क्या हो जाएगा, C P C T C, clear है, आच्छे से, fourth part क्या है, देखो जरा, कि triangle B M C और triangle C N B भी आपस में congruent है, तो इसको भी अलाग अलाग बना लेते हैं, और आसानी हो जाएगी, देखो, कौन से triangle है, triangle B M C, चली बना लेते हैं यहाप B M C, और कौन से triangle है, देखो, triangle C N B, C N B, बना लेते हैं, C N B भी triangle है, अब देखो, question में क्या दिया है, अच्छे, ठीक, कोई दिक्कत वाली पाद, देखो, यह तो और आसान है, यह तो side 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 से ही congruent हो गया, देखो, B C, आपका B C के बराबर हो गया, क्योंगी, common side है, A की side है, ठीक है, अच्छा, M C आपका, B N के बराबर हो गया, यहापे देखो, M C कहो या CM कहो, बात से हमें, CM आपका B N के बराबर हो गया, और B M और C N आपस में, कोशन में, बराबर दिये होगे थे, given थे, कि B M is equal to C, यानि यह वाली side, इसके बराबर हो गया, यह दोनों तो बहुत आसान है, side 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 से ही congruent हो गया, ठीक है, यहापे आपका, हो गया, in triangle B M C and triangle C N B, okay, M C is equal to B N, M C is equal to B N, proved above, लिख दो, P A proved above, B C is equal to B C, common है यह, okay, next चीज क्या है ज़रा देखिए, कि आपका जो है, यह B M is equal to C N हो गया, B M is equal to C N, reason क्या रहेगा, given है question में, ते हाँ पर आप लिखो कि therefore, triangle B M C is congruent to triangle C N B, side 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 के तुरू, दोनों triangle congruent हो गया, clear है बिटा, आच्छे से, okay, चलिए, इसके बाद अपने next question करेंगे, समझेंगे, समझेंगे बटा, question number 12, देखो क्या कह रहा है, लिखा है, इना triangle ABC, AB is equal to BC, solution इसका देटे है, कह रहा है, triangle ABC, पहले बना लेते है, triangle, ABC, okay, क्या कह रहा है, कि AB और BC बराबर है, चलिए, इमने बराबर कह थी, यह दोनों side बराबर है, कह रहा है, AD perpendicular है, side BC के, तो यह AD side है, इसको perpendicular दिखा दिया side BC के, ठीक है, और कह रहा है, CE जो है, CE perpendicular है, AB के, AB के perpendicular CE है, चलो, perpendicular दिखा दो, यहाँ पर, ठीक है, तोड़ा ऐसे है, CE है, कह रहा है, प्रूफ करिए, कि AD और CE बराबर होंगे, बहुत असान कोशन है, देखने हम टफ लगा है, लेकिन है यह बहुत असान, देखो कैसे होगा, यहाँ पर दो ट्रेंगल को उठाओ, इसको कॉंग्रेंट दिखा दोगे, AD is equal to CE हो जाएगा, CP, CT सीगत हो, लेकिन में दो ट्रेंगल होंगे, कॉंगों सी, यह भी समझ लो बाद, एक ट्रेंगल होगा आपका, A, B, D ट्रेंगल, इसमें 90 डिग्री है, ओके, और एक ट्रेंगल होगा आपका, यह वाला, C, E, E, ठीक है, आप समझो, इसमें कैसे कैसे होगा जरा चीज़े देखो, A, B आपका, B, C के बराबर दिया हुआ है, कोश्चन में, यह वाला एंगल, यानि एंगल A, D, B, और एंगल B, इसी 90 डिग्री के होगे, एंगल B, देखो बेटा, दोनों में कॉमन है, यही वाले की बात हो रही, इस वाले एंगल की, यह वाले ट्रेंगल काट होगे, तो भी यह वाले एंगल आएगा, और यह वाले एंगल निकाल होगे, तो भी यह वाले एंगल आएगा, यानि यह दोनों तो कॉमन होगे, कौन से क्रेट एविया लगा, एंगल एंगल साइट का लगा, उसके बाद, A, D is equal to, आप C, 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 इस बात को लिख लेते हैं फरस्ट अब भी कोईशन में आपको गीवन क्या क्या है बटा तो गीवन क्या क्या है बेटा पहली चीज कि अबी आपका बी-सी के बराबर है दूसरी चीज क्या गीवन है कि एंगल ADB is equal to angle BEC is equal to 90 degree ठीक है सेकेंड चीज क्या लिखोगे बेटा टूप्रूव में बताना बेटा क्या लिखोगे टूप्रूव में यही लिखोगे कि AD is equal to CE यह चीज प्रूव कर लिए है तो प्रूव कैसे करोगे बेटा ज़रा बताना आप लिखोगे इन ट्राइंगल ABD and ट्राइंगल BEC ओके लिखोगे AB is equal to BC AB is equal to यहाँ पर BC लिख लो यह आपका question में given है ओके आच्छा इसके बाल दिखोगे आप अंगल ABD यानि यह वाला इंगल इसके बराबर है is equal to angle ABC यह दोनों equal क्यों हैं क्योंकि बेटा common है यह एक ही angle की बात हो रही है ठीक है और यह होगे angle ADB is equal to angle BEC is equal to 90 degree यह चीज़ आपके question में given है ओके तो यह जाएगा therefore triangle ABD is congruent to triangle BEC CRITERIA कौन सा लगा बेटा angle angle side जैसे ही एक बड़ दो angle माफ करिएगा जैसे ही एक बड़ दो triangle आपस में congruent हो गए है उसके बचे हुए side बचे हुए angle आपस में बराबर हो जाते हैं CP CTC के तुरू ठीक है तो आप लिख सकते हो कि AD is equal to CE हो जाएगा AD is equal to CE हो जाएगा reason क्या राएगा CP CTC क्लियर है पिटा अच्छे से उके इस्टुए अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें कॉमेंट करें शेयर करें और इस वीडियो को उन बचे तक जरूर पहचा है जो पर्चिम को एफॉल्ड नहीं कर सकते हैं